हेलो वेलकम तो मारी यूट्यूब चैनल आयो प्यूस यूवर मैठ टीचर वेटा तो पर क्लास टेनी सीडिसी बोड़ का चैप्रान दो थी है इसके एक्सेट 3.3 का किस्टर में फर्स्ट का थर्ड पार्ट अपन डिसक्स करेंगे स्विडिया केंद्र वेटा अब इक्वेशन से आपको गिवन है 3x-y इकल तो 3 and 9s-3y इकल तो 9 आपको यहां पी उनको सोट कर रहा है वह से मेथा से सब्सक्राइब किया अपको सोलागों स्लूशन कैसे इसके बताऊ तो इसके इसक बाताऊ भी गिवन इक्वेसोंस आर 3x-y एकल 2 3 एक्वेसर नूमर फर्स्ट एपन एक्स या फिर वाई की भी इसकी पर नग करेंगे जाहे तो एक्स की पर नग करेंगे पुता वन्योफ एक्स in equation, 2nd, in place of x, पुता वैस की पुल्स एक्सी कबुता धे वैस का है बच्वेसर वाई करदेंगे immunize, ४हस्ट ग्रौट एक्सी क्वेसर में शिटी अचनी इक्सीशन में एक BD-9. यॉफ्ट 1 यो फिर पी, 3mitt lusics 9 में, 3 से 9 द्सले how to use the dimensions 3 द्स 3 को 3 सMुpt 9 10 को तो य सब assassinate रीका किया मिल्षार मुझत रीक है तो 3 से 3 सी द्सलेक पर अला सान था है अग्यों कि आ पास द्रौ स्थ्ञek पर रचीक से 9 तो स्बीक पर अग्यों कि द्सके साथ ना है यह आप कोई चोई भी यूनिक वैली वैलुए आपको नहीं बिन गिला तब क्या दिखा के, जाल Hier कोई पर दिखा को इसका नहीं बिला तब क्या टिकुलर सुख कर दो तो आपसे तीन केसे आपसे डिसक्स किया था कि if A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2 A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2 तो अपने पास को सार केस बनता है था? Unique solution था Unique solution का case अपने पास बनता है था फिर आपने डिसक्स किया था A1 upon A2 equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 जब तीनों के तीनों ratios अपने पास किया था? तो अपने पास होता है उसका infinite number हो था? Unique solution था? Unique equation से आप अगर A1, B1, C1, A2, B2 and C2 find out को लोगे उसका ratios निकालोगे तो सभी के सभी तीनों के तीनों ratios अपने पास किया हैंगे Equal हैंगे It means A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 तो अपने पास उसका क्या होता है? Infinite number of solution था यह इसका क्या होता है अपने पास? Solution इसके next video में पान पान प्रस्ट का फोथ पार्ट मेरा डिसक्स करेंगे सभी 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 सभी